जावा सीखने के लिए हमारे चैनल लर्न Coding को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में मैं आपको string methods के बारे में बताऊंगा। तो बहुत सारे मेथड्स हम डिस्कस करेंगे, जैसे string का length फाइंड करने का, दो string को concat करने का, trim करने का मेथड, string बराबर है कि नहीं, string हमारा एम्प्टी है या फिर उसमें कुछ कंटेंट है, string में किसी भी पर्टिकुलर कैरेक्टर का कौन सा इंडेक्स है वो भी फाइंड करने का, इन सभी मेथड्स को हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो एक प्रोग्रामर को इतना बेसिक string का मेथड तो ज़रूर जानना चाहिए। तो मैं इस वीडियो में जितना भी बेसिक मेथड होता है string क्लास का वो सभी बताऊंगा आपको। तो वीडियो को देखते रहिएगा, तीस तीस सेकेंड का काम है सभी का। तो ये जो मेथड्स है ना जो मैं बताने वाला हूँ, इसे हम string में अप्लाई करेंगे। तो उससे पहले हमारे पास string होना चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले एक string बना रहा हूँ। string क्या है हमारा, सबसे पहला string होगा हमारा अंकित, ठीक है। और एक और मैं string बना लेता हूँ, बी नाम का रेफरेंस वेरिएबल, और इसमें हमारा string होगा राहुल। मैंने दो string ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना लिए हैं। अब मैं क्या करूँगा, इन्हीं दो string में अपने सभी मेथड्स को एक एक करके अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले लिखेंगे system dot out dot print L N, ठीक है। इतना लिखने के बाद इस लाइन को ना हम बार बार यूज़ करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सबसे पहले, इतना बार मैंने लिख लिया। सबसे पहला जो मेथड हम यूज़ करने जा रहे हैं string का, toLowerCase, लिख देता हूँ यहाँ पे toLowerCase. आपको इस नेम से ही पता चल गया होगा कि ये मेथड क्या करेगा। जैसा कि आप मेरा ये वाला string देखिए, पूरा कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है। मान लो मुझे इसे स्मॉल लेटर में करना है, तो इसका ऑब्जेक्ट रेफरेंस क्या है, ए है। तो मैं इसके आगे क्या लिख दूंगा यहाँ पे, ए डॉट toLowerCase. तो इसमें क्या होगा कि ये हमारा लोअर केस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मान लो मुझे क्या करना है, मुझे अपने सेकंड वाले string को यानी इस राहुल को अपर केस में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे रेफरेंस वेरिएबल बी यूज करूंगा, क्योंकि राहुल बी को रेफर कर रहा है। और यहाँ पे अपना एक और मेथड होता है, उस मेथड का नेम क्या है, toUpperCase. ये मेथड क्या करेगा, राहुल यहाँ पे लोअर केस में है तो उसको अपर केस में कन्वर्ट कर देगा। अभी अगला मेथड क्या होता है हमारा, अगला बहुत ही सिंपल सा मेथड है। मान लो मुझे इस अंकित और राहुल दोनों को ना concat करना है, तो मुझे सबसे पहले राहुल चाहिए, उसके बाद अंकित चाहिए। तो सबसे पहले राहुल बी में है, तो बी डॉट मेथड का नेम क्या है, मेथड का नेम है concat, और यहाँ पे ए लिख दूंगा क्योंकि अंकित को रेफर कर रहा है ए वाला रेफरेंस वेरिएबल। तो इसका आउटपुट आएगा राहुल अंकित, ठीक है। अब मुझे अगला काम क्या करना है, मुझे मान लो किसी भी string का length फाइंड करना है। जैसे इस राहुल में कितना length है इस राहुल का मुझे जानना है, तो मैं क्या करूंगा, उसके लिए एक और मेथड होता है बी डॉट लिखेंगे length. आपको सभी मेथड का नाम से ही पता चल जाता होगा कि ये क्या करेगा। अब मान लो मुझे अगला काम क्या करना है, उसके लिए मैं एक नया यहाँ पे क्या करता हूँ, string बना लेता हूँ। string बनाने के लिए फिर लिखेंगे string, रेफरेंस वेरिएबल सी होगा यहाँ पे हमारा। मान लो यहाँ पे मैं इतना स्पेस दे दिया हूँ और अपना एक नाम हो गया अंकुश, और इधर भी मैंने स्पेस दे दिया। अब मान लो मुझे इस स्पेस को इधर से भी हटाना है और इधर से भी हटाना है, तो उसके लिए JAVA ने हमें एक और मेथड प्रोवाइड किया है। उस मेथड का नाम क्या है, trim है। तो हमारा अंकुश जो string है वो किसको रेफर कर रहा है, सी रेफरेंस वेरिएबल को। तो लिखेंगे सी डॉट, मेथड का नेम है trim. इस तरह से आप लिखेंगे ना तो ये दोनों साइड के स्पेस को हटा देगा। अब अगला काम मुझे क्या करना है, मान लो मैंने एक और string यहाँ पे बना लिया, string ऑब्जेक्ट रेफरेंस डी होगा और ये खाली है, इसमें कुछ नहीं है। तो मुझे पता करना है कि ये string खाली है कि नहीं, तो उसके लिए भी एक मेथड होता है। मेथड का नाम है इज एम्प्टी, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, E M P T Y. ये मेथड क्या रिटर्न करेगा, ये एक बुलियन वैल्यू रिटर्न करेगा। अगर आपका ये डी वाला रेफरेंस वेरिएबल का string खाली है, इसमें कुछ नहीं है, तो ये ट्रू बोलेगा। अगर इसमें कुछ रहेगा तो फॉल्स बोलेगा। अभी खाली है मतलब ट्रू बोलेगा। इतना काम करने के बाद, इतना का पहले ना आपको आउटपुट दिखा देता हूँ। इसे सेव कर लेते हैं ए डॉट JAVA नाम से डेस्कटॉप लोकेशन पे। अभी कंपाइल करने के लिए यहाँ पे हमने एंटर मारा, देखिए कंपाइल हो गया। अब इसे क्या करेंगे, रन करेंगे। तो आप सबसे पहले देखो, पहला कैपिटल था, टू लोअर केस ने उसे लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया। सेकंड वाला लोअर केस में था, टू अपर केस ने उसे अपर केस में बदल दिया। यहाँ पे concat, मैंने राहुल को अंकित के साथ concat करना चाहा तो यहाँ पे देखो राहुल अंकित concat है, एक साथ आ रहे। उसके बाद length, तो length निकल गया। राहुल का length कितना है, क्योंकि बी डॉट length लिखा है मैंने zero one two three four, तो जीरो से लेके फोर के बीच कितना होता है, फाइव होता है। string हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है और एंड होता है नल से, ठीक है। तो जीरो से फोर में फाइव कैरेक्टर आ गया, तो length फाइव आ गया। अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे इतना स्पेस है और इधर भी इतना स्पेस है। trim मेथड मैंने सी वाले के साथ यूज करा है, तो इसका आउटपुट देखो, अंकुश जो string है ना, ये कोना से ही प्रिंट हो रहा। अगर मान लो मैं यहाँ पे स्ट्रीम को यूज ना करूं, अभी आपको फर्क पता चल जाएगा क्या trim मेथड का काम है। ये देखो यहाँ पे प्रिंट हो रहा, मतलब इधर का भी इतना स्पेस इसने दिखाया और इधर का भी इतना स्पेस दिखा रहा, पर इधर पता नहीं चलेगा हमें। तो यही होता है trim मेथड का यूज करने का फायदा। अभी लास्ट में इज एम्प्टी मेथड लगा हुआ है, तो इसका वैल्यू क्या है, इसका वैल्यू है ट्रू। ट्रू इसलिए है क्योंकि ये string खाली है, यहाँ पे कुछ नहीं है, एम्प्टी नाम ही है, नाम से ही पता चल रहा है, खाली रहेगा तो ट्रू बोलेगा। अगर मान लो मैं यहाँ पे एक और string लिख देता हूँ, जैसे मैंने लिख दिया लर्न, ठीक है, हमने लर्न लिखा। अभी देखो इसका आउटपुट, यहाँ पे फॉल्स आ गया। ये देखता है कि क्या हमारा string एम्प्टी है, डी वाले के पास गया, ये तो एम्प्टी नहीं है तो फॉल्स बोल दिया और अभी अपना trim मेथड भी काम कर दिया, ये भी किनारे से आ रहा। अभी दो और मेथड है मुझे आपको बताने के लिए, यहाँ पे मैंने टू टाइम्स कॉपी कर रखा था, इसी में यूज करूंगा। मेथड का नेम है कैरेट। इसको लिखने का तरीका ये होता है, ये क्या करेगा, मान लो मुझे यहाँ पे बी डॉट कैरेट मैंने लिखा, बी डॉट मतलब मैं यहाँ पे इस राहुल वाले string की बात कर रहा हूँ। कैरेट मेथड क्या करता है, आपका ना index number as a parameter लेगा। मान लो अगर मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ, मैंने पास किया टू, तो अभी टू इंडेक्स नंबर पे कौन सा कैरेक्टर है इस राहुल वाले string में वो बता देगा। और अपना अगला मेथड क्या होता है उसे मैं अप्लाई कर रहा हूँ अपने फर्स्ट string ए के साथ, ठीक है। मेथड का नाम है इंडेक्स ऑफ। लिखने का तरीका है इंडेक्स ओ कैपिटल लिखो एफ, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, ए डॉट इंडेक्स ऑफ मतलब मैं अपने इस string की बात कर रहा हूँ। अगर मान लो मुझे यहाँ पे जानना है कि इस के का इंडेक्स नंबर क्या है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कैरेक्टर है, सिंगल कैरेक्टर है, यहाँ पे के लिख दूंगा, कैपिटल के था, ठीक है, यहाँ पे कैपिटल के है इसलिए कैपिटल के। चलो इसका भी आउटपुट दिखाता हूँ, फिर समझा देता हूँ सभी को एक ही बार में। ये देखो यहाँ पे मैंने कैरेट में टू पास किया था, सबसे पहले तो छोटा कर रहा हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ। यहाँ पे मैंने टू पास किया है, आउटपुट भी देखो टू पास किया है, तो बी वाले राहुल string में इंडेक्स नंबर टू पे कौन सा कैरेक्टर है, जीरो पे आर है, वन पे ए है, टू पे एच है, टू पे एच है, तो यहाँ पे क्या प्रिंट हुआ है, एच प्रिंट हुआ है। इंडेक्स ऑफ मैंने के लिखा है, मतलब के का इंडेक्स नंबर क्या है, इंडेक्स ऑफ मेथड वही बताता है। तो ए डॉट मतलब मैं अंकित की बात कर रहा हूँ, तो अंकित में ए का तो जीरो है, एन का वन है, के का टू है, तो यहाँ पे देखो ये टू बोल रहा है। इंडेक्स ऑफ कैरेक्टर का इंडेक्स नंबर रिटर्न करेगा, कैरेट इंडेक्स नंबर लेके कैरेक्टर रिटर्न कर देगा। और ये is empty अगर string खाली रहेगा तो ट्रू बोलेगा, अगर खाली नहीं है तो फॉल्स बोलेगा। trim मेथड आपका दोनों साइड से स्पेस को हटाएगा, जैसा यहाँ पे हटाया है। length आपके string का टोटल length फाइंड करके आपको बता देगा। concat दो string को concat करेगा यानी जोड़ के दिखाएगा। toUpperCase मतलब आपके string को लोअर से अपर में कन्वर्ट कर देगा। toLowerCase मतलब आपके string को अपर से लोअर में बदल देगा। एक और मेथड है उसे भी यूज करके दिखा देता हूँ, अभी मुझे याद आ गया क्योंकि यहाँ पे जितना भी बेसिक मेथड है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। प्रिंट एल एन, मेथड का नाम है, बहुत ही सिंपल है, मैंने लास्ट वीडियो में आपसे डिस्कस किया था, equals, E Q U A L S, ठीक है, इक्वल्स। ये क्या बताता है कि आपका दोनों string इक्वल है कि नहीं। इसमें हमें क्या करना होगा, मान लो मुझे अपने ना इस बी को ए से कंपेयर करना है, तो मैं क्या लिखूंगा, सबसे पहले यहाँ पे तो बी लिखूंगा, अभी ए को मैं यहाँ पे पास करूंगा, तो इसका मतलब क्या होता है कि हमारा जो ए रेफरेंस वेरिएबल में string अंकित है वो क्या हमारे बी वाले रेफरेंस वेरिएबल string राहुल से बराबर है। अगर दोनों सेम होता तो ये ट्रू बोलता, लेकिन यहाँ पे दोनों अलग अलग है तो ये क्या बोलेगा, ये बोलेगा फॉल्स है, क्योंकि मेथड का नाम है इक्वल, इक्वल होगा तभी इक्वल बताएगा, ट्रू बोलेगा। यहाँ पे देखो फॉल्स बोल रहा है ना, सब अपने नाम पे डिपेंडेंट है, सबका नाम से ही आपको पता चल जाता होगा, रटने की जरूरत नहीं है, रटना मत, अगर रटोगे तो याद नहीं कर पाओगे। एक और मेथड होता है, उससे भी सोचता हूँ बता ही दूँ, वो क्या है, यहाँ पे मेथड का नाम है हमारे, सिंपल सा मेथड का नाम है रिप्लेस। ये बहुत ज़्यादा यूज होता है जब आप प्रो-, प्रोजेक्ट में काम करेंगे। रिप्लेस, ये मेथड क्या करता है, आपके ना कैरेक्टर को रिप्लेस करता है। मान लो मैं बी डॉट रिप्लेस लिखा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे ना अभी इस string को लिख देता हूँ मैं डी वाले, डी डॉट मैंने रिप्लेस लिख दिया। मान लो मुझे यहाँ पे ना आर के जगह ई चाहिए, इस आर के जगह मुझे ई चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आर को लिखूंगा, कॉमा दूंगा, उसके बाद मुझे आर के जगह पे क्या चाहिए, ई चाहिए। तो अभी यहाँ पे लर्न में आर के जगह पे ई प्रिंट होगा, बाकी सब कुछ सेम आएगा। रिजल्ट देखो, जितना भी बेसिक मेथड है सब बताऊंगा, बस वीडियो को देखते चलो। यहाँ पे देखो ई प्रिंट हो गया है ना, बस इसका मतलब ये कैरेक्टर को रिप्लेस करेगा। आपको किस कैरेक्टर से किसको रिप्लेस करना है इसके अंदर डाल दो। तो इस वीडियो में जितने भी string क्लास के बेसिक्स मेथड्स थे मैंने सभी आपसे डिस्कस करे हैं। इस प्रोग्राम का स्क्रीनशॉट ले लो, घर में खुद से प्रैक्टिस करो। फिर भी अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो मुझे फेसबुक में मैसेज करो, मैं वहाँ पे आपसे चैटिंग करके आपका सारा डाउट क्लियर कर दूंगा। अगर वैसे भी कुछ पूछना है मेरे बारे में या अपने बारे में कुछ मुझे बताना है, फिर भी आप वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं।